नमस्कार, आज हम कक्षा जाला रसायन शास्ति में एल्टी हैट के आईपीसी नामटरण पर चेच्चा करेंगे जैसा कि आप जानते हैं, एल्टी हैट में क्रियात्मिक समून सीच होता है हम आईपीसी नामटरण में ये ध्यान लखेंगे कि सबसे पहले कार्बन की शन्खला का चेहन करेंगे उसके पश्याद उसमें वेखेंगे कि वह कौन सा एल्टेन है, कितने कार्बन परमान पुस्तिते और एल्टेन के ए को अल से हटाने पर एल्टेनल बनेगा तो इसके पर एल्टे है कि आईपीसी नाम होगे एल्टेनल आए हम सबसे पे लोधान देखते हैं फार्मल्लियाइट फार्मल्लियाट का सुत्र का है? HCHO तो यहां कितने कार्बन पुस्तिते? एक कार्बन पुस्तिते? इसलिए इसका एल्टेन क्या होगा? अब बात करते हैं दूसरे उधारन की एसीटल दियाएट एसीटल दियाट का सुत्र है CH3 CHO इसमें पुल कार्बन है दो इसलिए इसका एल्केन क्या होगा? एथेन एथेन में अल शब्द जोड़ देंगे तो क्या होगा? एथेनल तीसरा अधारन ने प्रोपेनल दियाएट इसका सुत्र है CH3, CH2, CHO अब यहां पर आप कार्बन प्रमाणों का अंकन भी करेंगे नंबरिंग करेंगे तो क्रियात्मक समों को 1, फिर इसको 2 और इसको 3 तो इसको 3 कार्बन प्रमाणों इसका इलके नहुंका प्रोपेन उसमें अल शब्द जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा? प्रोपेनल अब यहां बन प्रोपेनल क्यों लिखा है? यह भी समझ लिजिए क्योंकि जो ग्रियात्मक समों है वो पहले कार्बन प्रमाणों पर रिपस्ती थे इसलिए इसका नाम हुआ वर्ण प्रोपेनल अगला अधार ने ब्रोपेनल दिया है जिसमें 4 कार्बन प्रमाण की शंकला है तो यहां आप देख रहें CHO, CH2, CH2, CH3 और चूंकि CHO पहले कार्बन पर रिपस्ती थे इसलिए हमने क्या किया ब्रुटन में अल शक्त जोड़कर के ब्रुटनल बना लिया ये किसे रहें और वन क्यों लगाया आगे उसके क्योंकि क्रियात्मक समोँ CHO पहले कार्बन प्रमाण पर रिपस्ती थे तो चुकि ये दूसरी कारवन परवानाद पर CHO समय उपस्तिते, इसलिए इसका नाम हुआ टू ग्यूटिम तो यदि परिक्षान में आप से आले की सिन्हें पूछी जाते हैं, तो आप भग सरलता से इनको लिख करके और देख सकते हों, इनकी प्रेक्टिस कर सकते हों और इनको याद रख सकते हों, धन्यवाद.